स्टार्ट करूं? Hello everyone, very good evening. मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पर स्वागत करती हूँ। तो आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं various programme under, uh, extension education जो इंडिया में अकर हुए। ठीक है, इंडिया में बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स आपके हर बार लॉन्च किए गए ताकि आपके जो, अ, रूरल वेलफेयर है या रूरल, अ, सोसाइटी को जो वेलबींग है उसको मॉडिफाई किया जाए। ठीक है, इंडिपेंडेंस से पहले और इंडिपेंडेंस के बाद और अभी तक जो है इम्प्रूवमेंट चले आ रहे हैं। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे various extension programmes in India के बारे में। ठीक है, तो आप क्लास में बने रहिए। स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक से। तो अगर हम Extension Programmes in India की बात करते हैं तो यहाँ पे हम बात करते हैं rural reconstruction and external extension efforts. यानी कि सबसे पहली बात तो ये है कि जो भी एक्सटेंशन प्रोग्राम हमारा, हमें एक्सटेंशन प्रोग्राम लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? हमें एक्सटेंशन प्रोग्राम लाने की ज़रूरत सिर्फ इसलिए पड़ी कि हम चाहते थे कि हम अपना रूरल सोसाइटी को अपब्रिंग कर सके, यानी कि रूरल सोसाइटी का अपलिफ्टमेंट कर सके। ठीक है, तो पहला जो कॉन्सेप्ट है, the concept of rural reconstruction, rural development, extension efforts not now is not new India. यानी कि जो रूरल रिकंस्ट्रक्शन है या रूरल, अ, डेवलपमेंट या एक्सटेंशन एफर्ट्स है वो कुछ नया नहीं है इंडिया के अंदर। ठीक है, जब आज ज़्यादातर आपने देखा है कि जितना आप ग्रामीण इलाके हैं, जो रूरल इलाके हैं, उसकी इम्प्रूवमेंट पे ध्यान देते हुए वेरियस स्कीम्स, वेरियस प्रोग्राम्स और नए नए इनिशिएटिव्स लिए ही जाते हैं इंडिया के अंदर। ठीक है, It has been used in various forms for many decades, 19th century to 20th century, यानी कि एक सेंचुरी से 19वीं सत-, अ, जो शताब्दी है से लेकर 20वीं शताब्दी तक बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव जो है वो लिए गए हैं। ठीक है, prior to launching of official programs after independence. ठीक है, यानी कि इंडिपेंडेंस से पहले भी और इंडिपेंडेंस के बाद भी आपके बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है वो इनैक्ट हुए थे for development purpose of rural reconstruction, यानी कि जो रूरल सोसाइटी है उसके रिकंस्ट्रक्शन, उसके अपलिफ्टमेंट और डेवलपमेंट के लिए। India has witnessed and experienced many changes in approach before independence as well as after independence for rural development in general and agriculture development in particular. Before independence, only sporadic, uh, sporadic attempts by individual political leaders and social leaders were made in India in different parts of the country. यानी कि ये समझिए कि जब आपके इंडिपेंडेंस के पहले कुछ जो लीडर्स थे, ठीक है, प्री इंडिपेंडेंस की अगर हम बात करते हैं तो कुछ जो लीडर्स थे आपके सोशल लीडर्स थे, उनके द्वारा एक इनिशिएटिव लिया गया, ठीक है, कि हमें ये जो है प्रोग्राम इनैक्ट कर, क्योंकि उस वक्त जो भारत था वो ब्रिटिश रूल के अंदर था, ठीक है, तो उस वक्त कुछ पावरफुल लीडर्स, कुछ पावरफुल नेता जो थे उन्होंने कुछ ऐसे इनिशिएटिव लिए जो कि आपके रूरल कंस्ट्रक्शन में हेल्प करते थे, ठीक है, हेल्प कर सके। अगर हम प्री इंडिपेंडेंस एरा की बात करते हैं, यानी कि हमारे भारत के आज़ाद होने से पहले कौन-कौन से इनिशिएटिव हैं जो लिए गए थे, तो उसमें से बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव होता है जो कि है श्री निकेतन प्रोजेक्ट प्रोग्राम, ठीक है। तो श्री निकेतन प्रोजेक्ट प्रोग्राम जो है वो 1914 के अंदर रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा जो है जो इनिशिएटिव जो स्टार्ट की गई थी। Rabindranath Tagore led the foundation of Sri Niketan Institute for rural reconstruction with the help of sociologist Shri L M Hirst, यानी कि एल एम हर्स्ट के हेल्प से जो रविंद्रनाथ टैगोर है उन्होंने रूरल रिकंस्ट्रक्शन के लिए एक इनिशिएटिव लिया और इसका नाम उन्होंने दिया श्री निकेतन इनिशिएटिव या फिर Shri Niketan project, and formulated a program for all round improvement in the village for his zamindari which of his zamindari which is which is the objective is of studying rural problems and of helping the villagers to develop agriculture, improving the livestock, formation of the cooperatives. यानी कि देखिए जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया कि वो यहाँ पर जो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था, इस प्रोजेक्ट का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था कि आपका जो रूरल लिविंग वेलफेयर, यानी कि रूरल विलेज लेवल जो पीपल है, विलेज लेवल जो विलेज लेबर वेलफेयर के लिए मेजर इनिशिएटिव ये लिया गया था। इसमें क्या था कि ये, ये देखते थे कि आपका जो रूरल पीपल क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, ठीक है, उसके बारे में अपने Agriculture, क्योंकि रूरल पीपल जो Agriculture पे डेवलप्ड थे तो उसको कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, उनके जो आपके अदर अलाइड एक्टिविटीज जैसे उनके लाइव स्टॉक हो गए, ठीक है, और अदर कोऑपरेटिव जैसे कोई, कोई अगर, अ, अदर, अदर अलाइड, अ, इंडस्ट्री, अलग, अलग अलाइड पार्ट्स हो गए आपके Agriculture के अंदर, उसमें इन्वेस्टेड है, तो वो सारे उनके अंदर कैसे इंप्रूवमेंट ला सकते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को कैसे स्टडी कर सकते हैं। बेसिकली एक तरह से आपका जो है आपका रूरल पीपल को जो है वो स्ट्रांग बनाना है, उनके लिए ऐसा जो है एक स्ट्रैटेजी तैयार करना ताकि वो अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाए, ठीक है। He believed in self-help and mutual help and wanted the village workers to be involved in the life of rural people and work for their welfare. जैसा मैंने आपको पहले ही कहा कि यहाँ पे आपका विलेज लेवल वेलफेयर की बात करी गई थी, ठीक है। He started this program in cluster of 8 villages which but were not very successful and can only be described as rural welfare work. यानी आठ विलेजेस इन्होंने स्टार्ट में लिए थे और कोशिश करी थी कि उन आठ विलेजेस से जो है वो रूरल वेलफेयर का काम कर सके। कुछ सीमा तक ये सक्सेसफुल रहा बट उतना हद तक सक्सेसफुल नहीं रह पाया, ठीक है। तो ये रहा, ये जो उनका एक इमेज है, ठीक है, Rabindranath Tagore pioneer work in rural reconstruction, ठीक है। तो ये श्री निकेतन जो जगह है जहाँ के, जहाँ पे वो बैठ के अपना डिस्कशन करते थे, अपने स्ट्रेटजीज फॉर्म करते थे, अपने जो रूरल लोग हैं उनकी प्रॉब्लम सुनते थे, तरीके ढूंढते थे कि कैसे उनके जो, जो लाइवलीहुड है उसको इम्प्रूव किया जा सके। तो अग-, अगला प्रो-, जो प्रोजेक्ट है वो है आपका गुड़गांव प्रोजेक्ट, गुड़गांव एक्सपेरिमेंट। तो गुड़गांव एक्सपेरिमेंट में आप क्या देख रहे हैं, इन 1920 यानी 1920 के अंदर मिस्टर एफ एल ब्रायन, जो एफ एल ब्रायन है, has been appointed on the post of deputy commissioner in Gurgaon district. यानी जो एफ एल ब्रायन थे उनको डेप्यूटी कमिश्नर बनाया गया गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। And he began this project of rural upliftment on his on his district which became famous as Gurgaon project, ठीक है। जब जहाँ के वो डेप्यूटी कमिश्नर बनाए गए, ठीक है, वहां पे इन्होंने रूरल अपलिफ्टमेंट के लिए काम किया और इसी काम को, इसी प्रोजेक्ट को क्या नाम दिया गया, गुड़गांव प्रोजेक्ट काम दिया गया, ठीक है। The project aim to improving agriculture, education, health and sanitation facilities, cooperation and social development with greater vigour. यानी कि जो आपका Agriculture सेक्टर है, ठीक है, आपका एजुकेशन सेक्टर है, हेल्थ सेक्टर है, कोऑपरेटिव सेक्टर है, सोशल डेवलपमेंट है, उसको अच्छी तरह से एक तेजी से जो है आपका इम्प्रूवमेंट उसमें हो सके, ठीक है। He stressed on the dignity of labor, self-help and conducted propaganda through films, songs, skits and play with a view to increase farm yield and improving health standards, ठीक है। तो इन्होंने बहुत तरीके अपनाए, जैसे कि उन्होंने फिल्म्स बनाए, सॉन्ग्स, स्किट्स वगैरह सारे, अ, ताकि लोग ज़्यादा इन्वॉल्व हो सके और सही तरीके से समझ सके कि कैसे उनको अपने अपलिफ्टमेंट के लिए काम करना है, ठीक है। Under this experiment the concept of village guide was introduced, ठीक है। तो ज़रा ये समझ लीजिए कि आपको क्वेश्चन जो है वो कहाँ कहाँ से आ सकता है, ठीक है। कहाँ से आएगा कि गुड़गांव जो एक्सपेरिमेंट है वो किसके द्वारा लिया गया था, किस ईयर में लिया गया था और इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट जो है वो डेवलप होता है। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल, इसी तीन जो आपके, अ, मेजर कॉन्सेप्ट्स है उनसे जो है आपका लिया जा, अ, आता है क्वेश्चन। वन लाइनर क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, जिसमें से या तो आपको पूछ लेगा कि किसके द्वारा ये इनिशिएटिव ली गई थी, किस ईयर में ली गई थी और इस, इस इनिशिएटिव का बेसिक कंसेप्ट क्या था।
So this is a book written by F L Bryan, Shockley in Indian Village. अगला प्रोजेक्ट है हमारा मार्थंडम प्रोजेक्ट, ठीक है। तो मार्थंडम प्रोजेक्ट के अंदर क्या था, Doctor Spencer Hatch of Young Men's Christian Association Y M C A, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। Set up a project in 1921, 1921 में मार्थंडम के अंदर एक प्रोजेक्ट इन्होंने लॉन्च किया। तो मार्थंडम जो जगह है वो आपके तिरुवनंतपुरम से 25 माइल साउथ में जो है लोकेटेड है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने एक प्रोजेक्ट अपना एस्टेब्लिश किया। The objective of this programme was the YMCA should work in the village to eliminate poverty, ठीक है। तो ये वाई एम सी ए क्या है, ठीक है, तो वाई एम सी ए के अंदर जो आपके यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन, यानी कि कुछ लोग, अ ग्रुप ऑफ पीपल्स को इकट्ठा किया गया और एक ग्रुप बनाया गया जिसको वाई एम सी ए नाम दिया गया। और ये लोगों को क्या बताया कि ये लोग काम करेंगे किसके ऊपर, work to eliminate the poverty, यानी ये लोग काम करेंगे ताकि ये गांव की गरीबी, भुखमरी उसको दूर कर सके, ठीक है। For rural demonstration centre at Marthandam has demonstrated farm priced animals, equipment for honey industry, other cottage vacations, यानी कि इन्होंने एक जो आपका, अ, डेमोन्स्ट्रेशन सेंटर खोला था मार्थंडम के अंदर, जहां पे आपको हनी इंडस्ट्री, कॉटेज वेकेशंस वगैरह के ये जो बेसिक एलाइड, अ, एंटरप्राइजेस थे, इस पे कैसे काम करना है ताकि आप अपनी पॉवर्टी को दूर कर सकें, इसके लिए डेमोन्स्ट्रेशन जो है लाया गया था, ठीक है। The purpose of this experiment was to bring about a complete upward development towards a more complete and meaningful life of rural people, three-folded development, spirit, mind and body. यानी कि रूरल डेवलपमेंट जो होता है वो फुल फ्लेजेड होना चाहिए, बिल्कुल अच्छी तरीके से, ताकि उनकी सोच में परिवर्तन, उनका, उनके दिल से वो लगे कि हाँ भाई हम जो है हमारे अंदर डेवलपमेंट हुई है, ठीक है, वो संतुष्ट हो सके अपने पॉवर्टी में, जैसा वो एवरीडे जो अपनी प्रॉब्लम झेल रहे हैं उसको अपलिफ्ट कर सके। तो इसके लिए ये जो, अ, एक होता है ना कि अपलिफ्टमेंट प्रोग्राम है, डेवलपमेंट प्रोग्राम था रूरल पीपल के लिए, ठीक है। और ये काम जो है वो कौन करके दे रहा था, तो ये आपके यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन जो थे, इसके अंदर वेरियस आपके कम से कम कुछ बॉयज, अब 20-30 बॉयज को इकट्ठा करके एक ग्रुप बनाया गया था जो कि हेल्प कर रहे थे इस काम में, ठीक है। The concept of cooperative Bull club, honey club, weavers club was introduced under this project. यानी कि यहाँ पे जो आपके वाई एम सी ए हैं उन्होंने एक कोऑपरेटिव ग्रुप बनाई थी, आपका बुल क्लब बनाया था, हनी क्लब बनाया था, वीवर क्लब बनाया था। इसमें क्या था कि ये वेरियस, अ, क्या बोलते हैं जो आपके एंटरप्राइजेस है उसमें जाके आपके जो रूरल पीपल है उनको हेल्प कर रहे थे कि कैसे वो अपने जो एंटरप्राइज है उसमें डेवलपमेंट कर सके और उनका ऑल राउंड अपलिफ्टमेंट हो सके। ठीक है, अगला क्या है आपका, अगला प्रोजेक्ट है आपका सेवाग्राम प्रोग्राम। ठीक है, तो सेवाग्राम प्रोग्राम जो है वो आपका दिया था किसने, महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, तो Mahatma Gandhi was a great social worker. He knew very well that as long as Indian people are suppressed, their society and the nation cannot progress. ठीक है, तो उन्हें ये बात अच्छी तरह से पता थी कि जब तक हमारे जो रूरल पीपल है यानी कि जो हमारे ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं, जब तक वो सप्रेस्ड रहेंगे तो वो दबे हुए रहेंगे, तब तक पूरे जो भारतवर्ष का जो है विकास होना संभव नहीं है। ठीक है, for ending the suppression he began this welfare project Sevagram. यानी कि ये जो दबाव, जो दबाव में लोग जी रहे थे, रूरल पीपल जो अपने दबाव में जी रहे थे, अपने आप को बाहर जो है वो, अ, प्रॉपर तरीके से बाहर डेवलप नहीं हो पा रहे थे, तो उसको ही उनके वेलफेयर के लिए ही एक प्रोजेक्ट शुरू किया, इसका नाम था Sevagram. Establishing his ashram in Wardha in 1927. And 1927 में उन्होंने अपना एक आश्रम खोला वार्धा में, जो कि महाराष्ट्र के अंदर है। ठीक है, in 1927 Gandhi ji made a program which became famous as Gandhian Constructive Program. ठीक है, तो गांधीयन कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम का मतलब क्या है कि ये जो आपका सेवाग्राम प्रोजेक्ट है उसको आप गांधीयन कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इसमें मेजर इनिशिएटिव क्या था कि मेजर आपके ऑब्जेक्टिव क्या थे, तो आप खादी के क्लोथ्स यूज करें। ठीक है, to introduce health programs, the programs of sanitation in the village, the program of women welfare, the program of economic help, the upliftment of backward classes, primary adult education program to improve the conditions of poor people, program of social harmony and to popularize mother tongue and other nation dialects. ठीक है, तो ये आपके मेजर ऑब्जेक्टिव थे सेवाग्राम प्रोजेक्ट के अंदर। ठीक है, गांधी जी ने ये सोचा कि जब तक हमारे जो रूरल यानी ग्रामीण क्षेत्र है, जब तक हम उनको नहीं निखारेंगे तब तक हमारा पूरा देश जो है वो डेवलप नहीं हो सकता। तो उन्होंने हर एक फील्ड में काम करना शुरू किया, अपना एक आश्रम खोला वार्धा के अंदर, और वहाँ पे उन्होंने वुमेन्स को अपने वुमेन्स वेलफेयर के बारे में बताना शुरू किया। खादी के कपड़े जो है उसको यूज़ करना, उसको बुनना, वो सब शुरू कराया, ठीक है। तो आप, बाकी आपका कैसे प्राइमरी एजुकेशन, एडल्ट एजुकेशन है, इसके बारे में लोगों को बताया ताकि लोग अवेयर हुए, अवेयर होने के बाद उन चीज़ों को अपनाया और खुद के अंदर परिवर्तन ला सके, ठीक है। तो ये आपका आश्रम था जो वर्धा के अंदर आपका लोकेटेड था, ठीक है। अगला है आपका बड़ौदा, बड़ौदा विलेज रिकंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट 1932। तो आपका जो आपके श्री बी टी कृष्णमाचारी हैं in Baroda in the Gujarat state initiated this project in 1932, ठीक है। तो आपके बी टी कृष्णमाचारी जो थे उन्होंने ये प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट किया था गुजरात के अंदर 1932 में। This project continued for a long time, बहुत लंबे समय तक ये प्रोजेक्ट चला, ठीक है। तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या है वो समझ लेते हैं। To improve the lifestyle of rural people rapidly, यानी कि जो आपके रूरल पीपल है उनकी लाइफस्टाइल को जो है वो चेंज किया। To spread education and industrialisation, आपका एजुकेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ाना। To develop necessary factor for progress of agriculture, ये तीन आपके मेजर जो वो थे प्रोजेक्ट है, ठीक है। The project started in district of Navsari in Gujarat state. Many programs such as gardening, poultry farming, beekeeping, spinning and weaving were organized. यानी कि आपका बहुत सारे अलग-अलग Agriculture एक्टिविटीज जैसे गार्डनिंग हो गया, पोल्ट्री फार्मिंग हो गया, बी कीपिंग हो गया, स्पिनिंग हो गया, वीविंग हो गया, ये सारे चीजों को इसमें लाया गया था, ठीक है। Re-establishment of panchayats and other program of village progress were organized. The adult education has been extended, ठीक है। एडल्ट एजुकेशन जो आपका सेवाग्राम प्रोजेक्ट में शुरू किया था, प्राइमरी एजुकेशन और एडल्ट एजुकेशन, उसको कहीं ना कहीं यहाँ इस प्रोग्राम में बड़ौदा विलेज, विलेज रिकंस्ट्रक्शन प्रोग्राम में उसको बढ़ाया गया, ठीक है। अब है आपका फिरका डेवलपमेंट स्कीम। तो फिरका डेवलपमेंट स्कीम में क्या है? The Firka development scheme of Madras was a government sponsored scheme, यानी जो फिरका डेवलपमेंट स्कीम थी वो गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट के द्वारा ये जो है इस्टेब्लिश करी गई, ठीक है। अब तक देखा आपने सेवाग्राम हो गया, मार्तंडम हो गया, ठीक है, आपके जितने भी प्रोजेक्ट्स थे या फिर आपके श्री निकेतन प्रोजेक्ट था, वो किसी एक लीडर, एक सोशल लीडर द्वारा वो इनिशिएटिव ले गई थी। लेकिन जो आपका फिरका डेवलपमेंट प्रोग्राम है ये जो है आपका मद्रास के अंदर यानी चेन्नई के अंदर गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु जो गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया एक इनिशिएटिव था, ठीक है, बाय टी प्रकाशन। टी प्रकाशन ने ये इनिशिएटिव लिया था इन 1946। This program aimed at organizing villages for a happier and more prosperous and fuller life in which the individual villager had the opportunity to develop both as individual and as unit of well integrated society. तो यहाँ पे क्या बात करी गई है फिरका डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर कि यहाँ पे जो एक हाँ, जितने भी रूरल पीपल है या जितने भी गांव के लोग हैं, ग्रामीण क्षेत्र के जितनी भी जनता है, वो एक हैप्पी यानी एक खुशहाल जिंदगी जी सके। पहले वो एज अ इंडिविजुअल खुद को डेवलप कर सके और उसके बाद जब एक इंडिविजुअल बहुत ही एक हैप्पी और प्रॉस्परस लाइफ जी रहा होगा, एक संपूर्ण जिंदगी जी रहा होगा, तो कहीं ना कहीं वो एक सोसाइटी का अच्छा मेंबर बन सकेगा। यानी एक सोसाइटी की मेजर की क्या होती है, एक फैमिली होती है। एक फैमिली में अगर एक फैमिली के सारे मेंबर्स खुश होंगे तो एक फैमिली खुश होगी, और अगर ऐसे फैमिलीज, अ, जो होंगे वो आपके वेल सेटल्ड होंगे, वेल प्रॉस्परस लाइफ जी रहे होंगे, तो वो आपको एक वेल इंटीग्रेटेड सोसाइटी में कन्वर्ट होंगे। The prosperity, the priority area of the work of for each firka included rural reconstruction facilities, drinking water, sanitary sanitation, khadi and other village industries. ठीक है, the overall development of the area planning was framed under two categories. ठीक है, तो जो फिरका डेवलपमेंट स्कीम था इसके अंदर जो आपका ओवरऑल डेवलपमेंट था वो दो कैटेगरी में बांटा गया था। आपका short term plan, development of infrastructure and communication, and long term plans, knowledge input, attainment of Gandhian ideals. ठीक है, तो यहाँ क्या बात करी जा रही है कि आपका जो फिरका डेवलपमेंट प्रोग्राम था वो दो स्टेज में देखा गया। जो शॉर्ट टर्म प्लान्स थे उसमें आपको इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान देना था, कम्युनिकेशन पे ध्यान देना था, और जो लॉन्ग टर्म प्लान्स थे उसमें क्या था, आपका नॉलेज, एजुकेशन, आपकी जो, अ, अपब्रिंगिंग है, आपका जो अटेनमेंट ऑफ लाइफ है उसको देखने पे ध्यान दिया गया था। और जो गांधीयन आइडियल्स थे, यानी कि गांधी जी द्वारा बताए गए जो कुछ आपके इम्पोर्टेंट आपके आइडियाज थे उसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है उस पर ध्यान दिया गया था। यहाँ तक बात हो गई आपके भारत के आज़ादी से पहले की। अब भारत की आज़ादी के बाद के कुछ प्रोग्राम्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला प्रोग्राम आता है आपका इटावा पायलट प्रोजेक्ट, जो कि आपका 1948 में जो है वो इसको, अ, इनैक्ट किया गया था। ठीक है, तो in 1947 after independence the government of India prioritized on rural development and how this work should be managed. यानी कि भारत 1947 में आज़ाद हो गया, उसके बाद भारत सरकार ने यह सोचा कि कैसे हम अपने रूरल, अ, रूरल पीपल को, यानी कि कैसे हम अपना रूरल डेवलपमेंट करें और कैसे इसको, इस काम को मैनेज किया, यानी किस तरीके से इसकी मैनेजमेंट होनी चाहिए ताकि आपका रूरल डेवलपमेंट हो सके। The government of India urge the US government to send मिस्टर अल्बर्ट मेयर, ठीक है। तो अल्बर्ट मेयर द्वारा जो है आपका इटावा पायलट प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट किया था। क्यों इनको कहा गया, क्यों कहा आपके भारत की सरकार ने कि हमें Albert Mayer, sir Albert Mayer को भेज दीजिए? क्योंकि to because he had enough experience of rural development programme as a rural sociologist, ठीक है। एज अ रूरल सोशियोलॉजिस्ट इनके पास काफी अच्छा एक्सपीरियंस था, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट के अंदर। इसलिए इंडिया में बोला गया कि अल्बर्ट मेयर को आप भेजिए ताकि हमें समझ में आए कि हमें किस तरीके से अपना रूरल डेवलपमेंट की जो चीज़ें हैं, उनके तरीके हैं, उनको आपको मैनेज करना है, ठीक है। Under the leadership of Lieutenant Colonel Albert Mayer in U of USA, the Office of Etawah Pilot Project was established by UP government in October 1948 at Mahewa in Etawah district. Okay, initially 64 villages were selected around Mahewa district of development. It was called the average district plan. ये बात ध्यान में रखिएगा, जब क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो ऐसे ही आता है, बहुत सारे थियरीज दिए हुए होते हैं और एक लाइन से क्वेश्चन उठा लेता है। Average district plan, average district plan जो था वो आपके किस प्रोग्राम के अंदर लाया गया था? तो आंसर क्या होगा? इटावा पायलट प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ आपके 64 विलेजेस को लिया गया, ठीक है, 64 विलेज को लिया गया महोबा, महेवा डिस्ट्रिक्ट के अराउंड, ठीक है। और इसको ही क्या, क्या, क्या कहा गया है? एवरेज डिस्ट्रिक्ट प्लान कहा गया। Because the project was initiated in the normal environment, the program named as pilot project means the work is for specific location and further it shows the path, ठीक है। तो इसको पायलट प्रोजेक्ट क्यों कहा गया? क्योंकि ये एक, देखिए पायलट का होता है, हमें ये पता हो कि जब प्लेन हमारी चलती है तो उसका एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, उसे एक जगह पहुँचना होता है, है ना, एक स्टार्टिंग और इसका एक एंडिंग पॉइंट है, ठीक है। तो उसी तरह इसको कहा गया कि एक स्पेसिफिक लोकेशन और एक सही रास्ता आपको दिखाएगी, ठीक है। This programme was further runner of CDP, यानी कि यही इटावा पायलट प्रोजेक्ट ही आगे जाके डेवलप होता है आपका किसके अंदर? सीडीपी के अंदर, यानी कि कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। अगला प्रोजेक्ट क्या है हमारा? नीला खो-, नीलाखेरी प्रोजेक्ट, ठीक है। तो आपका नीलाखेरी प्रोजेक्ट जो है वो किसने स्टार्ट किया था? तो वो एस के डे ने जो है वो स्टार्ट किया था। तो Nilakheri project was started by S K Dey, designed for rehabilitate about 7000 displaced person immigrants from Pakistan after partition, यानी कि देश आज़ाद होने के बाद 7000 जो लोग जो पाकिस्तान से इंडिया के अंदर आए थे उनका जो देखभाल है वो करने के लिए ये जो नीलाखेरी प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया गया। He began this project using, using 100 acres of swampy land spreading, spreading the midst of Karnal and Kurukshetra. तो करनाल और कुरुक्षेत्र जो जगह है हरियाणा की, उसके अंदर आपका 100 एकड़ जगह को आ-, इन्होंने यूज किया ताकि वो जो है 7000 जो आपके, अ, लोग जो पार्टीशन यानी कि जो आपका बंटवारा होने के बाद पाकिस्तान से इंडिया में आए थे उनका जो वेलफेयर देख सके, ठीक है। The colony has its own dairy, poultry, piggery, painting press, engineering workshops, bone meal factories and runs on cooperative lines. यानी कि इसके अंदर उन्होंने जो है डेयरी खोल रखी थी, पोल्ट्री खोल रखी थी, पिगरी वगैरह, ऐसा बहुत सारा जो सेंटर्स खोल रखा जिसके अंदर आपकी जो वो एमिग्रेंट्स वो काम करते थे, काम करके कुछ चीज़ें सीखते थे और अपने लाइवलीहुड को इम्प्रूव करते थे, ठीक है। This scheme was called Mazdoor Manzil, ठीक है। तो ये याद रखना कि जब क्वेश्चन पूछे कि मजदूर मंजिल कौन से इनिशिएटिव या कौन से प्रोग्राम के अंदर लाया गया था, तो वो प्रोग्राम था नीलाखेरी प्रोजेक्ट जो कि लाया गया था एस के डे द्वारा in 1948, because it was based on the principle he who would not work neither shall he eat, यानी कि जो यहाँ काम नहीं करेगा वो खाएगा भी नहीं, ठीक है। अगर आपको अपनी भूख मिटानी है तो अपना काम आप करेंगे, आप काम करेंगे तभी आप अपना पेट पाल सकते हैं। इस थीम के ऊपर ये काम कराया गया था, ठीक है। तो आपके बहुत सारे आपके एंटरप्राइजेस खोले गए जहाँ पे ये लोग जो हैं, जो 7000 लोग जो थे वो काम करते थे और काम करके जो है अपना लाइवलीहुड सेटल करते थे, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। Some other programs led to extension, ठीक है। एक्सटेंशन में आपके कुछ और प्रोग्राम्स, ठीक है, वो तो pre independence post independence programme के बारे में बात हो गई। यहाँ पे हम बात करते हैं आपका 1952 के अंदर आपका एक प्रोग्राम लाया गया जो था कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, सीडीपी। 1953 के अंदर नेशनल एक्सटेंशन सर्विस लाई गई, एनईएस। 1954 के अंदर कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक जो है वो स्टैब्लिश हुआ। और 1957 जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यहाँ आपका जो है एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव लिया गया जो था आपका पंचायती राज सिस्टम, यानी कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के लिए एक स्टेप लिया गया और यहाँ पहली बार आपका पंचायती राज जो है वो इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है।
Year full form short forms याद रखिए, क्वेश्चन यही से पूछता है कि कब आपका पंचायती राज जो है तो किस ईयर में वो लॉन्च किया हुआ था, सीडीपी जो है वो किस ईयर में आपकी इनैक्ट हुई थी, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। कुछ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, ठीक है, जब इंडिया के अंदर जब रूरल, रूरल इंप्रूवमेंट की बात हुई, रिकंस्ट्रक्शन की बात हुई, तो उसमें आपके टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स में काम किया गया, ठीक है। टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट के अंदर क्या, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी, 1960 के अंदर आपका पहला इनिशिएटिव लिया गया जो कि आईएडीपी था, वो क्या था, इंटेंसिव Agriculture डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ठीक है। दूसरा इनिशिएटिव था 1964 के अंदर आईएएपी यानी कि इंटेंसिव Agriculture एरिया प्रोग्राम। 1964 टू 1965 में आपका ICDP intensive cattle development programme project जो है वो आपका लिया, जो स्टार्ट किया गया। और 1966 के अंदर आपका हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम जो है वो इनैक्ट हुआ था, ठीक है। ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स है, ठीक है। पहले, आज़ादी से पहले कुछ प्रोग्राम्स आपके इनैक्ट हुए रूरल रिकंस्ट्रक्शन के लिए, आज़ादी के बाद कुछ हुए, और उसके बाद जो अदर सेक्टर्स में आपकी जो कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए काम करा गया, टेक्नोलॉजी को डेवलपमेंट करने के लिए काम किया, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने का, डेवलप करने का काम किया, वेरियस स्कीम्स जो है वो आपकी लॉन्च करी गई ताकि ऑल राउंड डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। अगला क्या है आपका, डेवलपमेंट विथ सोशल जस्टिस, ठीक है। तो 1970 टू 1971 में SFDA small farmer development agency जो है वो खोली गई, और MFLA marginal farmers and agriculture labour programme, ठीक है, ये खोला गया था, ठीक है आपका, यानी ये स्टार्ट हुआ था 1970 टू 1971 के अंदर, ठीक है। 1972 टू 1973 के अंदर आपका पीपीटीबी जो प्रोग्राम, टीडी, जो प्रोग्राम है, pilot project for tribal development, ये 1972 1973 के अंदर जो है आपका इनैक्ट हुआ था। 1973 के अंदर आपका डीपीएपी प्रोग्राम यानी कि ड्रोथ प्रोन एरिया प्रोग्राम जो है वो इनैक्ट करा गया। 1974 के अंदर टीएनवी सिस्टम यानी कि training and visit system extension के अंदर जब भी कोई प्रोग्राम प्लानिंग करी जाती है तो एक्सटेंशन एजेंट की जो होता है उनका कितना प्रोफेशनल तरीके से, यानी कि उनका प्रोफेशनलिज्म चेक करने के लिए ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम जो है इस्टेब्लिश करा जाता है, ठीक है।
In 1978 IRDP integrated rural development programme ये लॉन्च हुआ था। 1979 के अंदर TRYSEM, T R Y S E M, training of rural youth for self employment, ये स्कीम आपकी लॉन्च करी गई थी। 1980 के अंदर NREP, national rural employment programme आपका इनैक्ट करा गया था। 1982 के अंदर DWACRA, development of women and child in rural areas, ठीक है। यहाँ पे जितने भी प्रोग्राम्स आपको देखने को मिल रहे हैं वो हर एक रूरल, रूरल एरिया के हर एक क्षेत्र पे काम करा जा रहा है, यानी कि आपके वुमेन्स, चाइल्ड वेलफेयर, यूथ और उनके और जितने भी प्रोजेक्ट्स हो सकते, चाहे, चाहे वो आपका, अ, उस एरिया की कोई पर्टिकुलर एग्रीकल्चरल प्रॉब्लम हो या ह्यूमन वेलफेयर की प्रॉब्लम हो, सबको ध्यान में रखते हुए जो स्कीम्स हैं वो बनाई जा रही थी, ठीक है। 1983 के अंदर जो है आपका NAEP यानी नेशनल Agriculture एक्सटेंशन प्रोजेक्ट जो है वो इस्टेब्लिश किया गया था। 1986 के अंदर TMO यानी कि technology, technology mission on oil seed, ठीक है, ये आपका इनैक्ट हुआ था। 1989 के अंदर JRY यानी कि जवाहर रोजगार योजना स्टार्ट करी गई थी। 1993 के अंदर EAS employment assurance scheme जो है आपकी स्टार्ट करी गई थी। नाइनटीन फोर्टी, 1994 के अंदर SFAC small farmer agri business consortium जो है वो आपका स्टार्ट किया गया था। और 1999 के अंदर आपका SGSY यानी कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ये सारे स्कीम्स जो हैं आपके इनैक्ट करे गए थे। अब कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो क्या थे कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, जैसे कि आपका 1998 के अंदर आपका national agriculture technology project NATP, ठीक है, 204 के अंदर आपका पूरा यानी PURA providing urban amenities in rural areas, ठीक है, ये आपका एक स्कीम था, एक प्रोग्राम था जो लॉन्च किया गया था। 2006 में आपका NAIP national agriculture innovation project जो है वो इनिशिएटिव लिया गया था। 2006 के अंदर नरेगा यानी NREGA National rural employment guarantee guarantee act ये आपका इनैक्ट हुआ था। और आपका 2005-2006 के अंदर आपका नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन यानी एनएचएम वो है आपका इस्टेब्लिश हुआ था। 2007 में आपका NFSM national food security mission वो इनैक्ट होता। ये कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम थे जो आपके एक्सटेंशन के अंदर लिए गए थे, यानी Extension Development in India के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम आपके कंडक्ट हुए थे। अब धीरे धीरे करके हम कुछ जो इम्पोर्टेंट प्रोग्राम्स हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ज़रा यहाँ ध्यान देंगे, पहला कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर, तो पहला तो ये लाइन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो किस वक्त स्टार्ट हुई थी, वो सेकेंड अक्टूबर 1952 में जो है स्टार्ट हुई थी, ठीक है। यानी कि इसका डेट क्या था, 2 अक्टूबर 1952। 2 अक्टूबर को गांधी जी के बर्थडे के दिन आपका ये जो है कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है स्टार्ट हुआ था। The term community development was originated from Cambridge in England, ठीक है। ये जो तरीका यानी कि ये जो कम्युनिटी डेवलपमेंट स्कीम जो है वो आपका कैम्ब्रिज इन इंग्लैंड से जो है लिया गया था, ठीक है। The project was divided into three development block, each consist of about hundred village and a population of about sixty to seventy thousand, यानी कि 100 गांव आपके लिए गए थे जिसमें 60 से 70 हजार की पॉपुलेशन थी। The project was headed by project officer, project officer के द्वारा आपका हेड किया गया था। Entire nation covered by CDP in 1958, यानी कि 1958 तक पूरे भारतवर्ष में जो है आपका कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो पूरी तरह से फैल गया था, ठीक है। आपके स्टेजेस कुछ थे कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर, सीडीपी के अंदर, वो क्या है आपका पहला कंसेप्शन स्टेज था जो कि 3 मंथ्स के लिए होता था, इनिशिएशन स्टेज 6 मंथ के लिए, ऑपरेशन स्टेज 18 मंथ्स के लिए, कंसोलिडेशन स्टेज 6 मंथ्स के लिए और फाइनलाइजेशन स्टेज जो था 3 महीने के लिए। CDP was transferred to a state sector on 1 April 1969, ठीक है। तो जो आपका सीडीपी था वो आपके स्टेट सेक्टर में कब ट्रांसफर किया गया, 1 अप्रैल 1969 के अंदर। सीडीपी वाज लॉन्च बाय, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा आपका ये जो है लॉन्च किया गया था। जितने पॉइंट्स यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं, जितने पॉइंट्स यहाँ पे आपको नोट डाउन करे गए हैं, सारे point examination point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखने वाले हैं, ठीक है। अगर आप डेवलपमेंटल प्रोग्राम की थियरी पढ़ने बैठेंगे तो वो आपको कम से कम पूरा दिन खर्च कर देगा, करना पड़ेगा आपको, और फिर जाके कहीं आप समझ पाएंगे। तो बिल्कुल शॉर्टलिस्ट करके आपके सामने लाया गया है ये सारा जो इम्पोर्टेंट आपके प्रोग्राम्स हैं, उनकी जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उनके डेट्स, उनके लॉन्चिंग का समय, उन किसने लॉन्च किया था, कौन उसके बेनिफिशियरीज थे, ये सारी बातें यहाँ पे आपको बताई जा रही है। तो पहला क्या, अगला क्या है आपका नेशनल एक्सटेंशन सर्विस जो आपका एनईएस है, ये आपका सेकेंड अक्टूबर 1953 के अंदर आपका जो है बनाया गया, ठीक है। Less intensive than CDP but more permanent, यानी कि ये जो आपका नेशनल एक्सटेंशन सर्विस था ये ज़्यादा परमानेंट था कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम के कंपेयर में, ठीक है। NES started for ten years to cover the entire country, ठीक है। जब जो एनईएस था, जब आपने देखा होगा कि जो आपका सीडीपी था वो 1952 में आपका लॉन्च हुआ, ठीक है, और 58 तक यानी कि 6 साल के अंदर वो पूरे भारतवर्ष में फैल गया। पर जो आपका नेशनल एक्सटेंशन सर्विस थी उसको 10 साल लगे पूरे भारतवर्ष में फैलने के लिए, ठीक है। Started in ten hundred village covering population of sixty to seventy thousand over one fifty to one seventy square miles, ठीक है। तो यहाँ पे भी विलेज के नंबर्स आपके सीडीपी के कंपेयर में सिमिलर है। वहां पे जो आपका हेड था वो कौन था, प्रोजेक्ट हेड होता जो उसको हेड कर रहा होता, बट यहाँ पे NES blocks are headed by BDO, ठीक है, यानी कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के द्वारा जो है आपका जो एनईएस प्रोग्राम है वो हेड किया जाता था, ठीक है। तो NES is an agency, CDP is a method, ठीक है, यानी कि एनईएस जो थी वो एक एजेंसी थी और सीडीपी क्या था, एक मेथड था, ठीक है। Community development block, uh, block in 1954, the new plan which revealed that there was no distinction between NES and CD blocks came into being with effect from 1st April 1958। यानी कि जो आपका एनईएस प्रोग्राम था वो जो है आपकी कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक के अंदर कब काम करना शुरू किया, वो था आपका 1 अप्रैल 1958 से, ठीक है। अब जरा हम बात कर लेते हैं पंचायती राज सिस्टम के बारे में, ठीक है। तो पंचायती राज सिस्टम में आप क्या देख रहे हैं, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन जो था वो हुआ था आपका पंचायती राज सिस्टम के अंदर। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब समझते हैं आप, यानी कि यहाँ पे सारे जो शक्ति है यानी सारी पावर्स जो है वो सेंट्रल के अंदर नहीं है, कि केंद्र सरकार के अंदर नहीं है, ठीक है। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है distribution of the power between the lower subordinates, ठीक है। छोटे सबॉर्डिनेट्स के अंदर जब आप पावर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे होते हैं उसको क्या कहते हैं, डिसेंट्रलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। The word democracy derived from Greek root demos means people and krato means authority. That means democracy का मतलब क्या है कि जो पीपल है यानी जो लोग है, लोकतंत्र हम कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं डेमोक्रेसी को हिंदी में, यानी कि जो लोग हैं वो उनके पास अथॉरिटी होती है कि गवर्नमेंट कैसे चलेगी, ठीक है।
Panchayati Raj was initially started at Nagaur Rajasthan. Nagaur Rajasthan में आपका पहला, पहली बार पंचायती राज सिस्टम जो है वो आपका इनेक्ट किया गया था, ठीक है। तो आपको ये थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम था वो बलवंत राय मेहता कमेटी द्वारा 1956 और 1958 के अंदर आपका, अ, जो है एस्टेब्लिश किया। टू टीयर पंचायती राज सिस्टम जो है वो अशोक मेहता 1978 के अंदर जो है वो रेकमेंड किया गया था। तो तीन टीयर क्या है आपके पंचायती राज के अंदर वो समझ लेते हैं। तो पहला आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल जिसको आप जिला परिषद कहते हैं, ब्लॉक लेवल जिसको आप पंचायत समिति कहते हैं, और विलेज लेवल जिसको आप क्या कहते हैं, ग्राम पंचायत कह रहे होते हैं, ठीक है। तो ये था आपका पंचायती राज सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि ये कब आपका, ये कब आप, ये किस जगह पे आपका, अ, पहली बार स्टार्ट हुआ, किसके रिकमेंडेशन से स्टार्ट हुआ, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके लिए। आगे बढ़ते हैं। The Ministry of Panchayati Raj was established on twenty-seven, twenty-seventh May 2004, यानी कि पंचायती राज की जो मिनिस्ट्री है वो आपकी कब एस्टैब्लिश हुई, 27 मई 2004 के अंदर, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ पंचायती राज वो था आपका 5 साल, ठीक है। पंचायती राज में जो आपका रूलिंग पार्टी होती है, यानी कि अगर आपके गांव में एक प्रधान बनते हैं, ठीक है, आपके प्रधान होते हैं ना गांव के हेड, ठीक है, तो कितने साल तक आपका काम करते हैं, 5 सालों तक ना। तो वो जो पंचायती राज सिस्टम होता है उस वो आपका 5 सालों तक चला। By whom the term Panchayati Raj was cherished by, यानी कि जो आपका जवाहरलाल नेहरू थे उन्होंने ही जो ये टर्म पंचायती राज सिस्टम वो दिया था। Secretary of Gram Panchayat is called Gram Sevak and head of Zila Parishad is called collector, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सिस्टम दिया गया डिस्ट्रिक्ट लेवल, ब्लॉक लेवल और विलेज लेवल, ठीक है। पंचायती राज सिस्टम मतलब सिस्टम ऑफ द पीपल, यानी कि लोक, लोक द्वारा नियंत्रण करने वाला जो सिस्टम है। अब हम ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम की बात करते हैं जो कि 1974 के अंदर आपका इनैक्ट हुआ था, ठीक है। मैंने आपको बताया कि जो ट्रेनिंग एंड विजिट प्रोग्राम होता है, ठीक है, जब भी एक एक्सटेंशन अथॉरिटी या एक्सटेंशन एजेंट कोई भी प्रोग्राम अपना एक्सटेंशन प्रोग्राम इनैक्ट करता है तो वहां पे आपके जो एक्सटेंशन एजेंट है वो कितना प्रोफेशनल तरीके से अपना काम करते हैं, उसके लिए आपका एक विजिट यानी कि एक डे फिक्स किया जाता है जिस दिन जाके आप मिलते हैं, जो हायर अथॉरिटी होती है वो उनसे मिलती है। आपके जो, अ, एक्सटेंशन एजेंट है उनकी ट्रेनिंग कराई जाती है, लोकल लीडर्स की ट्रेनिंग कराई जाती है, वो होता है आपका ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम। तो ये originated in Turkey in 1973, in India 1974 और नेपाल के अंदर 1975 बाय डेनियल, अ, डेनियल बेनोर, ठीक है, assisted by World Bank, World Bank द्वारा ये आपका असिस्ट किया जाता है।
First state in India to introduce it, यानी कि आपका ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम सबसे पहले इंडिया के अंदर कहाँ पे, राजस्थान के अंदर आपका इनैक्ट किया था। और TNV system is top down approach. अब टॉप डाउन अप्रोच मतलब क्या होता है कि पहले एक हायर, यानी कि जो सब, जो आपकी जितना भी हायर अथॉरिटी हो गई, यानी कि कोई बड़ी, चाहे आपकी Agriculture मिनिस्ट्री हो गई, ठीक है, अगर Agriculture मिनिस्ट्री को लगता है ये पर्टिकुलर स्कीम जो है वो ग्राउंड रूट लेवल तक पहुंचनी चाहिए, ठीक है, तो पहले वहां पे जो होता है आपके एक, अ, कम्युनिटी सेटअप की जाती है, आपके एक्सटेंशन एजेंट्स लिए जाते हैं, उस पूरे एरिया की स्टडी की जाती है, फिर वहां से जो इन्फॉर्मेशन है, जो स्कीम का फ्लो जो होता है ग्राउंड रूट लेवल तक लेके आ जाता है, इसको क्या कहते हैं, टॉप डाउन अप्रोच होता है, ठीक है। Extension agent and farmer ratio, ठीक है, कि आपका जो कितना एक पर्टिकुलर जगह पे कितने फार्मर्स को एक्सटेंशन एजेंट्स जो होते हैं वो समझा रहे होते हैं, ये होता है आपका ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम के अंदर, ठीक है। अगला बात करते हैं रूरल डेवलपमेंट रूरल प्रोग्राम्स के अंदर, यानी कि खरीफ 1960 के अंदर IADP launched in 7 districts. Okay, slogan क्या था, betting on the strong horse, linking the farm plants with credit, initially launched in Pali district of Rajasthan. It is the it is based on the concentrated principles, ठीक है। तो आपका पहला आपका जो IADP जो आपका प्रोग्राम था वो आपका कहाँ पे, पाली डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में आपका लॉन्च किया गया, ठीक है। 1966 से 1967 की बात की जाए तो आपका हाई यील्डिंग वैरायटी जो आपका प्रोडक्शन था, प्रोग्राम था, उसको आपका स्टार्ट किया गया किसके लिए, for self sufficiency in food के लिए, यानी कि अगर आपके हाई यील्डिंग वैरायटी होंगी तो आप ज़्यादा आपका प्रोडक्शन हो सकेगा और इससे क्या होगा, फूड की सेल्फ सफिशिएंसी हो सकेगी, ठीक है। 1964 टू 1965 के अंदर क्या था, ICDP प्रोग्राम था, या इसके initiated in effect to break through the milk production, यानी कि जो आपका मिल्क प्रोडक्शन है उसको इम्प्रूव करने के आपका ICDP प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया गया था। 1971 की बात की जाए तो SFDA यानी कि स्मॉल फार्मर डेवलपमेंट एजेंसी जो है वो स्टार्ट करी गई। इंट्रोड्यूस इन 4 सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जो आपका SFDA प्रोग्राम है वो आपका 46 सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपका इंट्रोड्यूस किया गया था। 50,000 potentially viable small farmers holding between 2.5 to 5 acres land, यानी कि कम से कम 2.5 से 5 एकड़ जमीन जो है आपके जो फार्मर्स 50,000 पोटेंशियल फार्मर्स जो है वो इसके अंदर कंसिडर किए गए थे। Resources are made available to farmers participant in a shape of 25% subsidy from the agency, यानी कि जो भी आपके पचासों फार्मर्स थे वो जितनी भी आपका, अ, रिसोर्सेज को यूज करें, ठीक है, जो भी रिसोर्स उनको चाहिए हो उसके लिए उनको कितना पचा-, 25% सब्सिडी जो है वो प्रोवाइड करी जा रही थी, ठीक है।
1971 के अंदर क्या है आपका, आपका 1971 के अंदर एम एफ एल ए जो स्टार्ट हुआ था, ठीक, एम एफ एल ए में क्या बताया गया कि इंट्रोड्यूस इन 40 डिस्ट्रिक्ट, 40 डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट किया गया, ठीक है। और इसमें आपके 20,000 मार्जिनल फार्मर्स जो है वो लिए गए, ठीक है, जिनका लैंड एरिया कितना था, 25 एकड़, यानी कि 25 एकड़ नहीं, 2.5 एकड़, ठीक है, 2.5 एकड़ मतलब 1 हेक्टेयर, ठीक है। तो आपका 20,000 मार्जिनल फार्मर्स लिए गए जिनके पास 2.5 एकड़ जमीन थी, ठीक है। Resource are made available to the participant with 33.3% of subsidy from the agency, यानी कि जिनके पास 2.5 एकड़ जमीन थी, पहले आपको कितना 25% सब्सिडी मिल रही थी और अब आपको कितनी सब्सिडी मिल रही है, 33.3% सब्सिडी जो है आपको प्रोवाइड की जा रही है। 1973 में आपका डी पी ए पी प्रोग्राम है कि ड्रोथ प्रोन एरिया प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया गया। 1974 के अंदर ट्रेनिंग एंड विजिट प्रोग्राम आपका स्टार्ट किया गया। 1974, 1975 के अंदर command area development programme start हुआ। 1975 के अंदर 20 पॉइंट प्रोग्राम है टीपीपी स्टार्ट हुआ। 1977 के अंदर डीडीपी डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम ये इनिशिएटिव लिया गया। 1977 के अंदर बात की जाए food for work later develop into national rural employment programme, ठीक है। तो जो आपका नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम था, पहले तो वो फूड फॉर वर्क प्रोग्राम था, ठीक है, उसके बाद वो डेवलप किया गया किसके अंदर, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम के अंदर। इन फिफ्टींथ अगस्त 1979 ट्राइसम जो था वो स्टार्ट किया गया। Was started to train about 2 lakhs youth beneficiary must be in the age of 18 to 35, यानी कि 18 से 35 साल के बीच में जितने भी युवा लोग थे, यानी कि लगभग 2 लाख युवा लोगों को आपको ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है वो दी जा रही थी। और ये स्टार्ट कब हुआ था आपका, 15 अगस्त 1979 के अंदर, ठीक है। 1978 to 1979 IRDP initially launched in 2300 blocks, यानी कि 2300 ब्लॉक्स के अंदर आपका आईआरडीपी जो प्रोग्राम था वो लॉन्च किया गया। It is basically approach is family based, यानी कि इसका जो अप्रोच था वो फैमिली बेस्ड था, डिस्ट्रिक्ट या फिर ब्लॉक लेवल पे नहीं, फैमिली लेवल पे जो आपका इसका अप्रोच था। The basic unit of development is CD block, यानी जो कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक्स थे वो आपके basic unit of development. The beneficiaries include S C S T that is 30%, ठीक है। तो आपका इसमें मेजरली जो आपके बैकवर्ड कैटेगरी के लोग थे, S C S T category के लोग थे, उनको एज अ बेनिफिशरीज देखा गया था, ठीक है। 19 agency constitute for implementing IRDP was DRDA, ठीक है। तो डीआरडीए द्वारा जो है आपका आईआरडीपी जो है वो लॉन्च किया गया था, ठीक है। 1979 की बात कर लेते हैं तो नेशनल एडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम जो है वो आपका इनेक्ट किया गया था। नाइनटीन एटी, अ, 1980 के अंदर आपका जो डीआरडीए प्रोग्राम है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपका इनेक्ट हुआ। सितंबर 1982 के अंदर D W A C R A यानी development of women and child in rural areas, ये स्टार्ट हुआ, merge into S G S Y with I R D P TRYSEM etcetera in April 99, यानी कि अप्रैल 99 के अंदर आपका जो development of women and child in rural area है वो आपका मिक्सअप हुआ किसके साथ, एस जी एस वाई और आपका I R D P TRYSEM वगैरह के साथ, ठीक है। अगला आप बात करते हैं 1983 के अंदर N A E P national agriculture extension project वो आपका लॉन्च हुआ था 1983 के अंदर। 1986 की बात कर लेते हैं तो क्या था आपका 1986 के अंदर आपका technology mission on oil seed ये स्टार्ट हुआ। 1988 की बात करते हैं तो नेशनल लिटरेसी मिशन आपका स्टार्ट किया गया। 1988 टू 1989 के अंदर मिशन वेल स्कीम जो मिलियन वेल स्कीम जो है आपकी स्टार्ट की आपके हेल्थ बेनिफिशियरी के लिए, ठीक है। 1994 के अंदर आपका एस एफ ए सी यानी small farmer agri business consortium जो है वो आपका स्टार्ट किया गया था, ठीक है। जितने भी फुल फॉर्म्स है वो मैंने आपको पहले ही बताया कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से प्रोजेक्ट जो वो स्टार्ट किए हैं, ठीक है। तो वीडियो को वापस आगे से देख लीजिएगा, ठीक है। 1994 के अंदर आपका सर्व शिक्षा अभियान जो है वो स्टार्ट किया, providing free and compulsory education for the children of age 6 to 14, यानी कि सर्व शिक्षा अभियान के अंदर 6 साल से 14 साल के बच्चों के को जो है वो इम्पोर्टेंट यानी कि नेसेसरी कंपलसरी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करी जा रही थी। अगस्त 1995 के अंदर आपका मिड डे मील स्कीम जो है वो स्टार्ट करी गई for primary level of student. Nutrition content recommended in is 300 calories in 12 grams protein, यानी कि आपकी mid day meal scheme start करी गई प्राइमरी स्टूडेंट्स के लिए। और उसके अंदर क्या बताया गया कि कम से कम आपको 300 कैलोरीज फूड के अंदर आपको 300 कैलोरी और 12 ग्राम प्रोटीन आपको प्रोवाइड करना होगा, ऐसा मिड डे मील स्कीम के अंदर रिकमेंडेशन था जो कि प्राइमरी स्टूडेंट के लिए दिया गया था, ठीक है। कुछ एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स की बात करते हैं, जैसे कि आपका 15 अगस्त 1983 के अंदर R L E G P यानी कि rural landless employment guarantee programme वो स्टार्ट किया गया, ठीक है। 1985-86 के अंदर आपका इंदिरा आवास योजना जो है वो स्टार्ट करी गई, ठीक है। A sub plan of rural landless employment guarantee programme यानी कि R L E G E G P का एक सब प्लान था जो था आपका इंदिरा आवास योजना। इन 1989-90 आर एल ई जी पी जो मर्ज किया गया आपका जे आर वाई की जवाहर रोजगार योजना के साथ, but on first January nineteen nineteen 96 J A Y separated from J R Y meeting the housing need of poor, ठीक है। तो इसका meet the house need of poor यानी कि जो गरीब है उनको एक घर मिल सके, इसके लिए ये जो प्रोजेक्ट है इंदिरा आवास योजना वो प्रोवाइड कराया गया था, ठीक है। अब हम बात करते हैं फर्स्ट अप्रैल 1989 जवाहर रोजगार योजना, ठीक है, जो कि था आपका N R E P nineteen eighty, nineteen eighty के अंदर जो आपका एन आर ई पी था और जो आपका R L E G P 1983 के, इन दोनों को कंबाइन करके आपका एक, अ, जो है प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जिसको आप कहते हैं जवाहर रोजगार योजना, योजना। इसके ऊपर खर्चा जो था वो कितना था, जो खर्च इसके ऊपर किया जा रहा था वो स्टेट 80% करता था और सेंटर जो है यानी कि केंद्र सरकार जो है सेंट्रल गवर्नमेंट 20% और स्टेट गवर्नमेंट जो है 80% इसमें इन्वेस्ट करती थी। और ये स्टार्ट किया गया था by Rajiv Gandhi, prime minister Rajiv Gandhi द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था। It fund gets distributed among जिला परिषद, पंचायत समिति एंड विलेज पंचायत। और ये किस रेशियो में, बीस, अ, twenty is to five is to seventy five ratio में ये आपके जिला परिषद, पंचायत समिति और विलेज पंचायत के बीच में आपका डिस्ट्रीब्यूट होता था, ठीक है। Work undertaken by J R Y, the ratio of wage and material sixty is to forty, ठीक है, यानी कि आपको वेज और मटेरियल का रेशियो क्या था वो आपका सिक्सटी इज टू फोर्टी था। इन फर्स्ट दिसंबर 1997 स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना S J S R Y ये आपका जो है वो स्टार्ट किया गया था, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल 1999 स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ये इनैक्ट हुआ था। Programme aimed at creating income generating asset through a mix of bank credits and government subsidy, यानी गवर्नमेंट सब्सिडी और आपके बैंक क्रेडिट को मिला के आपको जो है इनकम जनरेट करना यहाँ पे इसका मेन इनिशिएटिव था। गवर्नमेंट और स्टेट का जो रेशियो था वो था 75-25, यानी 75% स्टेट सेंटर यानी केंद्र सरकार इन्वेस्ट करेगी और 25% जो है वो राज्य सरकार जो है वो इन्वेस्ट कर रही होगी, ठीक है। The BPL family in SHG formed under SGSY should be 80%, ठीक है। तो जो आपका बीपीएल जो करने या बिलो पॉवर्टी फैमिलीज जो थी वो आपके 80% होना चाहिए। Bank credit under SGSY जो था यानी स्वर, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के अंदर जो आपका बैंक क्रेडिट्स था वो आपको कम चार गुना, आपको चार बार आपको यानी चार टाइम्स आपको मिल सकता है, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल 1991 के अंदर आपको क्या जवाहर ग्राम समृद्धि योजना J G S Y is formed for after modifying J R Y then merge into S G R I Y on 25 September 2001। यानी कि जो आपका जवाहर ग्राम समृद्धि योजना है वो जवाहर रोजगार योजना को जब मॉडिफाई किया गया उसको आपका स्व-, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के अंदर मर्ज किया गया। किस दिन? सितंबर 25 को, ठीक है। तो J G S Y formed in by modifying J R Y, ठीक है, ये मॉडिफाई किया गया था जवाहर रोजगार योजना को और ये फॉर्म कब हुआ था? 1 अप्रैल 1999 को, ठीक है। नाइन, अ, 1999 के अंदर आपका अन्नपूर्णा योजना वो स्टार्ट किए, किया गया for providing food security to senior citizens. 25 दिसंबर 2000 के अंदर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ये जो है वो स्टार्ट करी गई थी, ठीक है। दिसंबर 2000 अंत्योदय अन्न योजना launched for 1 crore below poverty line families covered under TPDS target public distribution system and providing rupees 2 per kg of wheat and 3 per kg of rice। यानी कि अंत्योदय अन्न योजना के अंदर आपको जो है जो गरीब लोग थे उनको अगर वो 1 किलो गेहूं खरीदते थे तो उनको 2 रुपए का पड़ता था और 1 किलो वो चावल खरीदते थे वो 3 रुपए का पड़ता था। ये स्कीम जो है वो लॉन्च करी गई थी ताकि आपके जो बिलो पॉवर्टी पीपल हैं उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। 25 सितंबर 2001 में <coughs> सॉरी संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना जो है वो स्टार्ट करी गई। इसमें आपका स्टेट और सेंट्रल रेशियो कितना था आपका 75:25, ठीक है। और जो आपका जे जी एस वाई और ई एस को कंबाइन करके S G S, S G R Y यानी कि संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना इसको फॉर्म किया गया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए centre provide food grains to state at free of cost, यानी कि जो केंद्र सरकार है वो राज्य को फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ग्रेन्स यानी कि खाने के जो पदार्थ है वो प्रोवाइड कर रही थी, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर। तो पहला एग्री क्लिनिक जो है आपका सेटअप किया गया था 28 मई 2001 के अंदर एट वापी, ठीक है। वापी में आपका पहला एग्री क्लिनिक जो है वो इस्टेब्लिश करा गया था। 1998 की बात करें तो नेशनल एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट किया गया था। Planned innovation in technological dissemination यानी कि आईटीडी के अंदर आपका एनएटीपी जो है वो प्लान किया गया। Concept for development transfer of technology के लिए, यानी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए जो है आपका एनएटीपी फॉर्म किया गया था 1998 के अंदर। अब 1998 के अंदर एक आपकी स्कीम आत्मा एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी जो है वो लॉन्च करी गई।
It is an autonomous organization at district level for integration research, extension and all stakeholders to support farmers need and interest through a integrated approach. यानी कि आत्मा जो है वो फॉर्म करी गई ताकि जो आपके विलेज लेवल ऑफ फार्मर्स हैं उनके जो रिक्वायर्ड आपका एक्सटेंशन या रिसर्च का प्रोग्राम है या उनके जो सपोर्ट या वेलफेयर के लिए काम करा जाए थ्रू आत्मा, ठीक है। 2004 के अंदर पूरा यानी कि providing urban amenities in rural areas consist of four connectivities, physical, electronic knowledge and economic status started by APJ Abdul Kalam, यानी कि हमारे प्रेसिडेंट अब एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा जो है पीयूआरए यानी कि providing urban amenities in rural areas. Urban amenities का मतलब क्या है, जो शहरी क्षेत्र में आपके रिसोर्सेज थे वो गांव तक पहुंचाया जाए, इसके लिए आपका पीयूआरए जो है वो स्टार्ट किया गया था इन 2004। 14 नवंबर 2004 के अंदर national food for work programme ये स्कीम स्टार्ट करी गई। 7 सितंबर 2005 के अंदर national rural employment guarantee act जिसको आप नरेगा कहते हैं वो स्टार्ट किया गया। सेकेंड फरवरी 2006 के अंदर rural national rural, uh, guarantee scheme जो आपका एनआरईजीसी है initially started in two, 200 district, यानी कि आपका national rural employment guarantee scheme जो है वो आपके स्टार्टिंग में 200 डिस्ट्रिक्ट्स में स्टार्ट करी गई। कब? फरवरी, सेकेंड फरवरी 2006 के अंदर, ठीक है। 2 अक्टूबर 2009 में आपका जो नरेगा है वो मनरेगा के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब 2005 से 6 में आपका जो नेशनल हॉर्टिकल्चर यानी एनएचएम जो है वो फॉर्म हुआ। 2006 के अंदर एनएआईपी यानी कि नेशनल Agriculture इनोवेशन प्रोजेक्ट वो स्टार्ट किया गया बाय वर्ल्ड बैंक, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने आपको पहले भी बताई है, जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था उस वक्त भी मैंने आपको ये सारे पॉइंट्स बताए थे, ठीक है। हर एक पॉइंट्स को अब आगे चल के एक्सप्लेन किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो थे ये था आपका जितने भी इम्पोर्टेंट आपके प्रोग्राम्स थे, ठीक है, ये सारे इम्पोर्टेंट प्रोग्राम्स जो आपके एक्सटेंशन के अंदर, अ, आपके लाए गए, ठीक है। तो होप सारे प्रोग्राम्स आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। तब तक आप अपने प्रिपरेशन अच्छी तरह से करिए, अपना ध्यान रखिए और कोशिश कीजिए हर टॉपिक, जितनी टॉपिक्स आपको प्रोवाइड करी जा रही है उसको एक बार क्लास अटेंड करें, अपने बुक से पढ़ें और पॉइंट्स को शॉर्टलिस्ट करें। और इससे क्या होगा कि आपके प्रिपरेशन में बूस्ट, आप प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे और एग्जाम के टाइम पे आपको।